नियम, काईदे और कानून को सिखाने वाले जिम्मेदार जब खुद नियमों की धजिया उड़ाएं तो इस बात पर सवाल उठना लाजमी है ऐसा ही कुछ हो रहा है जबलपुर जिले में जहां जनता की सेवा के लिए चल रही FRB डायल सौ वाहन जिसमें सवार होकर पुलिस किसी भी घटना दुरगटना की सूचना लगते ही मौके पर पहुँचती है पर पुलिस विभाग में लगी प्रायवेट कमपनी भारत विकास ग्रुप पुडे की जिले में चल रही करीब 45 डायल सौ वाहन का बीमा कई साल पहले खत्म हो चुका है बाबजूत इसके आज भी सडकों पर पुलिस की डायल सौ बिना बीमा के फर्राटे से दोड़ रही है जबलपुर के सहरी एवं ग्रामीर छेतरों में 24 घंटे तैनात रहने वाली डायल सौ धीरे धीरे खत्म होने की कगार में है प्राइवेट कंपनी की मनमानी से डायल सौ बाहन खराब होकर वर्ग सौ पर खड़ी है और जो सडकों पर चल रही है उनका बीमा कई साल पहले खत्म हो चुका है जब इस मामले की जाच की गई तो डायल सौ वाहनों के रजिस्टेशन नंबर के आधार पर ऑनलाइन बीमा चेक करने पर अधिकतर वाहनों के 2016 में खत्म हो चुके है पूरे मामले में भारत विकास ग्रुप कंपनी के जिम्मेदार जहां कुछ भी बोलने को तयार नहीं है वहीं SP रेडियो जितेन पटेल ने वाहनों का बीमा नहीं होने की बात को सुईकारते वे इसे भारत विकास ग्रुप कंपनी की गलती बताई और कहा कि जल्दी सभी वाहनों का बीमा हो जाएगा इसकी जानकारी हेटकॉर्टर भेज दी गई है